हेलो दोस्तों नमस्कार। गणेश चतुर्थी उपलक्ष्य आप सभी को हार्दिक अभिनंदन। दोस्तों क्या आप जानते हैं गणेश जी को कैसे लगा हाथी का सिर और क्या है उनके जन्म के पीछे की कहानी? दोस्तों बुधवार का दिन श्री गणेश का माना जाता है। इस दिन कुछ लोग व्रत भी रखते हैं। श्री गणेश माता पार्वती और शिव जी के बेटे हैं। हालांकि इनके जन्म को लेकर कई तरह की कथाएं हैं। वराहपुराण और शिवपुराण में विनायक के जन्म को लेकर दो अलग-अलग कथाएं हैं। वराहपुराण के मुताबिक भगवान शिव ने गणेश जी को पंचतत्वों से बनाया है। जब भगवान शिव गणेश जी को बना रहे थे तो उन्होंने विशिष्ट और अत्यंत रूपवान रूप पाया। इसके बाद यह खबर देवताओं को मिली। देवताओं को जब गणेश के रूप और विशिष्ट के बारे में पता लगा तो उन्होंने डर सताने लगा कि कहीं ये सबके आकर्षण का केंद्र न बन जाए। इसी डर को भगवान शिव भी भाग गए थे, जिसके बाद उन्होंने उनके पेट को बड़ा कर दिया और मुंह हाथी का लगा दिया। वहीं शिव पुराण में कथा इससे बिल्कुल अलग है। इसके मुताबिक माता पार्वती ने अपने शरीर पर नहाने का समय हल्दी लगाई थी। इसके बाद जब उन्होंने अपने शरीर से हल्दी उतारी तो उससे उन्होंने एक पुतला बना दिया। पुतले में बाद में उन्होंने प्राण डाल दिए। इस तरह से विनायक पैदा हुए थे। इसके बाद माता पार्वती ने गणेश को आदेश दिए कि तुम मेरे द्वार पर बैठ जाओ और उसकी रक्षा करो, किसी को भी अंदर आने नहीं देना। कुछ समय बाद शिवजी घर आए तो उन्होंने कहा कि मुझे पार्वती से मिलना है। इस पर गणेश जी ने मना कर दिया और कहा कि खबरदार, कोई भी अंदर नहीं जाएगा। शिवजी को नहीं पता था कि ये कौन है। इसके बाद दोनों में विवाद हो गया और उस विवाद ने युद्ध का रूप धारण कर लिया। इस दौरान शिवजी ने अपना त्रिशूल निकाला और गणेश का सिर काट दिया। जब पार्वती को पता लगा तो वो बाहर आई और रोने लगी। उन्होंने शिवजी से कहा कि आपने मेरा बेटा का सिर काट दिया। शिवजी ने पूछा कि ये तुम्हारा बेटा कैसे हो सकता है? इसके बाद पार्वती ने शिवजी को पूरी कथा सुनाई। हालांकि पार्वती भड़क जाती है और शिवजी पर गुस्सा करने लगती है। इसके बाद शिवजी ने पार्वती को मनाते हुए कहा कि ठीक है, मैं इसमें प्राण डाल देता हूँ, लेकिन प्राण डालने के लिए एक सिर चाहिए। इस पर उन्होंने अपने गणों से कहा कि उत्तर दिशा में जाओ और वहाँ कोई भी प्राणी मिले तो उसका सिर ले आओ। फिर जब शिव गणों ने उत्तर दिशा जाते हैं तो उनको भगवान इंद्र का हाथी ऐरावत मिलता है। अब शिव गणों ने उसका सिर काट कर ले आते हैं। इसके बाद भगवान शिव जी ने गणेश के शरीर पे हाथी का सिर लगा देते हैं और विनायक के अंदर प्राण डाल देते हैं। दोस्तों इसी तरह से गणेश को हाथी का सिर लगा। दोस्तों ये जानकारी कैसे लगा कमेंट्स करना मत भूलना और ओम गणेशाय नमः लिखना मत भूलना। JaiSriKrisna.